संपूर्ण संस्कृत व्याकरण मात्र सात दिनों में। जी हाँ दोस्तों, संस्कृत की एग्जाम सीरीज का ये फिफ्थ पार्ट है, पांचवा पार्ट है, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे धातु प्रकरण यानी तिडंत प्रकरण के बारे में। इससे पहली वीडियो में हमने बात करी षडलिंगम प्रकरण के बारे में, जिसमें हमने पढ़ा था सुबंत यानी शब्द रूप के बारे में। आज हम पढ़ेंगे धातु रूप यानी धातु प्रकरण, जिसे तिडंत प्रकरण भी बोलते हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। प्रकरण यानी अध्याय यानी चैप्टर। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सौरभ, स्वागत है आपका AyurMedical Classes में। आपको आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रही होगी एक यूनिक सी बुक जो कि है bams 1st year की। तो इस बुक में आपको मिलेगा total syllabus of BAMS 1st year, यानी जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं इस अकेली इस बुक में कवर हो जाते हैं। ठीक, 700 पन्नों की बुक है और इसमें सारा syllabus आपका कवर हो जाता है। ये जो बुक है वो थीम पब्लिकेशन ने लॉन्च की है और ये काफ़ी यूनिक बुक है। पर्सनली मैं इसे रिकमेंड करूंगा आपके लिए, अगर आप इसको लेना चाहते हैं। एक्चुअल में ये बुक भी नहीं है, ये सैंपल क्वेश्चन पेपर है जिसमें पूरा syllabus आपका कवर हो जाता है। इसी के साथ ही ये आपको प्रोवाइड कराते हैं जो क्वेश्चन पेपर, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, वो सब चीज़ें इसमें आपको मिलेगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो टेलीग्राम पे मैं पोल जनरेट कर दूंगा, वहां पे जाके आप वोट करें इसके लिए। मैं देखना चाहता हूं कितने लोग इसके लिए इंटरेस्टेड हैं। उसके बाद मैं आपके डिस्काउंट के लिए इनसे बात करके आपको ये बुक प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो चलिए अब हम चलते हैं अपने कंसेप्ट पे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं धातु प्रकरण। तो धातु प्रकरण में सबसे पहले हम देखते हैं कि धातु होता क्या है। बेसिकली धातु होता है क्रिया यानी वर्ब, या तिडंत भी इसको बोलते हैं। ठीक है, इतना समझ में आया। अब संस्कृत में 10 लकार होते हैं। लकार को आप टेंसेस से ले सकते हैं। तो लकार होते हैं 10, और वो कौन कौन से होते हैं? तो 10 लकार होते हैं। पहला है लट लकार, लोट लकार, लंग लकार, vidhiling लकार, लुट, लट, लरंग, आशीर्लिंग और लिट और लुंग लकार। तो इस तरह से हो गए 10 लकार। घबराने वाली कोई भी बात नहीं है, क्योंकि आपके syllabus में कुल 5 इनमें से पढ़ने होंगे, कुल 5 ही लकार हैं, ठीक है। तो आपको पांच ही लकार पढ़ने होंगे। तो बेसिकली अब हम चलते हैं आगे की ओर। तो आगे इसमें क्या होता है, इसमें तीन पुरुष होते हैं, प्रथम पुरुष, द्वितीय, उत्तम। तो जो प्रथम पुरुष होता है वो थर्ड पर्सन होता है। सपोज कीजिए कहीं पे तीन बंदे खड़े हुए हैं और वो आपस में बात कर रहे हैं, तो पहला वो पर्सन होगा जो कुछ बता रहा है, दूसरा वो पर्सन है जो कुछ सुन रहा है उसकी बातों को, बताई हुई बातों को, और तीसरा वो पर्सन होता है जिसके बारे में वो बात कर रहे हैं। तो ये तीनों पर्सन होते हैं। तो प्रथम थर्ड पर्सन को कहेंगे, द्वितीय सेकंड पर्सन को कहेंगे, उत्तम फर्स्ट पर्सन को कहेंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आगे की। आगे इसमें क्या होता है कि जो धातु होते हैं यानी जो क्रिया होती है संस्कृत में, उनको बेसिकली तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन से वो भाग होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। पहला भाग होता है परस्मै पद। पहला भाग होता है परस्मै पद। तो परस्मै पद होता क्या है, धातुओं के वर्तमान काल में अगर ती त अंति इस तरह से आ रहा है, जैसे लिखा हुआ है पठती पठत पठंती, तो ये क्या हो गए, परस्मै पद हो गए, ठीक है। इतना समझ आ रहा है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट हो जाता है आत्मनेपद। तो आत्मनेपद क्या होता है कि अगर धातु में ते इते अंते आ रहा है, जैसे सेवते सेवते और सेवन्ते, तो इस तरह से अगर वर्ड लिखे हुए हैं कहीं तो वो हो गया आत्मनेपद। और एक होता है उभयपदी, तो वो जो दोनों प्रकार के रूप में पाए जाते हैं इस तरह के वर्ड्स, ठीक है। तो एक्चुअल में जो परस्मै पद होता है और जो आत्मनेपद होता है, I think दोनों चीज आप समझ गए होंगे। इन दोनों में नो नो प्रत्यय लगते हैं। क्या लगते हैं? नो नो प्रत्यय लगते हैं। तो अब हम आते हैं इसके स्ट्रक्चर पे। तो बेसिकली जब आप स्ट्रक्चर को देखेंगे तो स्ट्रक्चर आपके syllabus में पांच लकार हैं। कौन कौन से लकार हैं उसकी बात कर लेते हैं। लकार हैं लट लकार, लंग लकार, लीट, लोट और vidhiling. तो ये पांच लकार होते हैं आपके syllabus में। <clears throat> बेसिकली अगर मैं बात करूं लट लकार की, तो लट लकार को हम वर्तमान काल से कोरिलेट कर सकते हैं। अब बात करेंगे इसके स्ट्रक्चर की, तो इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा है, तो जिसमें तीन वचन है और तीन पुरुष हैं, ठीक है। अगर प्रथम पुरुष एक वचन लिखा हुआ है, क्वेश्चन आ रहा है प्रथम पुरुष एक वचन धातु रूप लिखिए, तो ठीक, अगर पठ धातु का है तो पठती हो जाएगा, ठीक है, गच्छ धातु का है तो गच्छति हो जाएगा, ठीक, इस तरह से हो जाएगा। तो आखिर में क्या लगता है, ती, त, अंति, सी, थ, थ, मी, व, म, तो इस तरह से लगता है, ठीक।
तो अब चलते हैं नेक्स्ट पे। तो ये स्ट्रक्चर हो गया, बस कोई भी धातु आएगा, कोई भी वर्ब आएगी, उसके लास्ट में आपको ये लगाना है। तो ये आप अगर आप टेबल याद कर लेते, कोई भी धातु आ जाए उसके लास्ट में आपको ये लगाना होता है, तीता अंति सीता था मी व म, तो ये लगा देंगे और काम हो जाएगा हमारा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम लंग लकार के। अब हम बात करेंगे लंग लकार यानी भूतकाल, ठीक है। पास्ट टेंस से कोरिलेट कर सकते हैं। तो प्रथम पुरुष में एक वचन में द्विवचन बहुवचन तो त ताम अन, ठीक, मध्यम में स तम त और उत्तर में आम अम व म। तो इस तरह से ये लंग लकार भूतकाल में होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम, तो नेक्स्ट चलेंगे, नेक्स्ट पे आते हैं vidhiling. vidhiling लकार जो चाहिए अर्थों में होता है, जैसे कोई बोल दे कि नहीं मुझे वो चाहिए, मुझे वो चाहिए, ठीक है। तो इस तरह के जो सेंटेंस होते हैं, या मुझे खाना चाहिए, मुझे पानी चाहिए, तो इस तरह के जो सेंटेंसेस होते हैं वो vidhiling लकार के अंतर्गत आते हैं। तो वहां पे प्रथम पुरुष एक वचन द्विवचन बहुवचन, तो एक वचन द्विवचन बहुवचन में प्रथम पुरुष में यात याताम युष, मध्यम पुरुष में याच यातम और यात, और उत्तम पुरुष में याम याव याम, ठीक है। तो इस तरह से ये स्ट्रक्चर। तो बेसिकली आपको क्या करना है, बस ये स्ट्रक्चर्स याद करनी है, कोई भी धातु है उसके पीछे ये फिट करना है और जोड़ना है, ठीक है। तो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट हमारा होता है, नेक्स्ट हमारा होता है लोट लकार। तो लोट लकार में क्या है, तो लोट लकार में जनरली तू ताम अंतु ही तम त आमी आनी आव आम, तो इस तरह से होता है। और अगर हम बात करेंगे नेक्स्ट की लिट लकार यानी भविष्य काल, तो लिट लकार में भी श्यति श्यत श्यंती, श्यशि श्यथ श्यथ, श्यामी श्यावा श्याम, ठीक। तो इस तरह से होता है। सभी एक, एक दूसरे से कहीं ना कहीं एक जैसे हैं, आप इन्हें याद कर सकते हैं इजीली, ठीक। तो ये टोटल नौ होते हैं, तीन तीन छः और तीन नौ, तो नौ प्रत्यय हैं। कुल मिला के क्या है, ये प्रत्यय हैं जो वर्डिंग्स के लास्ट में लगते हैं, ठीक, किसी भी शब्द के लास्ट में लगते हैं उनको प्रत्यय बोलते हैं। तो ये कुल मिला के क्या है, प्रत्यय है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, अब हम बात करेंगे समास प्रकरण की। तो धातु में मेरे हिसाब से धातु प्रकरण आप कर लेंगे, बस उनको बेसिकली आप याद कर लें। वो जितने भी चीजें हमने ये बताई है पीछे, ये सब जो स्ट्रक्चर है वो परस्मै पद का है। अगर आप आत्मने पद का भी आप करना चाहते हैं तो बुक से, या मैं अपने telegram channel पे वहां पे आपको अवेलेबल करा दूंगा, वहां से आप इन स्ट्रक्चर्स को याद कर सकते हैं। बेसिकली ज्यादातर एग्जाम में जहां तक मैंने देखा है आते हैं परस्मैपद से ही, ठीक है, और इसका क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा, लिख लीजिए ये चीज, ठीक है। अब चलते हैं समास प्रकरण पे, एक क्वेश्चन इसका भी आता है, ठीक। तो समास को हम बहुत ही इजी वे में पढ़ेंगे। समास का मतलब होता है शॉर्ट में कहना, ठीक है। एक बड़ा सा सेंटेंस अगर मैं उसको बहुत शॉर्ट में कह दूं तो वो कहलाएगा समास। और विग्रह मतलब कि उसको छोटे से वर्ड को डिटेल में कहना, ठीक है। तो जैसे मैं बात करता हूं कि अगर मैं कह देता हूं कि दस हैं सिर उसके, ठीक, तो दस हैं सिर उसके, तो क्या हो गया, दशानंद, ठीक। तो दशानंद क्या हो गया, यहाँ पे समास हो गया। और दशानंद का अगर विग्रह करना हो तो दशानंद एक वर्ड है, शॉर्ट में कह दिया हमने दशानंद, लेकिन अगर मैं डिटेल में कहूंगा तो कहूंगा क्या कहूंगा, दस हैं सिर उसके, ठीक। तो ये डिटेल में हो गया, वो हो गया उसका विग्रह। तो बेसिकली ये चीज होता है। अब आते हैं कि भैया समास होते हैं चार, समास होते हैं चार प्रकार के। कौन कौन से होते हैं? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, द्वंद्व और बहुव्रीहि। तो बहुव्रीहि, द्वंद्व, तत्पुरुष और अव्ययीभाव ये होते हैं समास। बट दो समास जो कि इंपॉर्टेंट भी हैं, कर्मधारय और द्विगु, ये तत्पुरुष के अंदर ही कहे गए हैं, उपभेद कह सकते हैं हम तत्पुरुष समास का, ठीक। भेद नहीं है, भेद नहीं है, टाइप नहीं है, बेसिकली हम इसके अंदर इसको रखते हैं, बस इतना जान लीजिए। या आप इसको सेपरेट भी बोल सकते हैं, कंफ्यूज मत होना इस चीज में। तो कुल मिला के यहाँ आपकी स्क्रीन पे छह समास लिखे हुए हैं। छह कौन कौन से? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, द्वंद्व और बहुव्रीहि। इनके बारे में अभी हम पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं। सबसे पहला जो समास आता है वो अव्ययीभाव समास है। दो चीज होती है, एक पूर्व पद होता है, एक उत्तर पद होता है। तो पूर्व पद यानी पहले वाला जो शब्द है, सपोज कीजिए लिखा है उपनगरम, क्या लिखा है? उपनगरम। तो इसमें जो उप है ये पहला शब्द है यानी पूर्व पद है, ठीक। और जो नगरम है वो नगर जो है ये उत्तर पद है, ठीक है। क्या समझ गए इतनी बात, समझ गए होंगे। तो ये चीज होती है, ठीक। अब चलते हैं कि अव्ययीभाव में क्या होता है, जो पूर्व पद होता है वो अवयव होता है और प्रधान होता है। तो अवयव होगा और प्रधानता होगी उस शब्द की, तो उस शब्द का जो अर्थ होगा वो कहीं ना कहीं अवयव होगा और प्रधान होगा, ठीक है। तो अब चलते हैं, जैसे इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं। लिखा हुआ है यहाँ पे उपनगरम। अगर मैं इसका विच्छेद करूं, विग्रह करूं, तो नगरस्य समीपम यानी नगर के समीप। तो उपनगरम का क्या मतलब होता है? नगर के समीप। तो इसे संस्कृत में लिखेंगे हम नगरस्य समीपम, ठीक है। तो नगरस्य समीपम, नगर के समीप। तो यहाँ पे जो बेसिकली हम समीपता दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, इसमें क्लोजनेस, ये समीपता दिखा रहे हैं, किसके समीप? नगर के समीप। तो समीप जो शब्द हो गया वो प्रधान होता है, यानी उप जो वर्ड हो गया वो प्रधान हो गया यहाँ पे। दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल हम लेंगे तो दूसरा एग्जाम्पल है प्रतिदिन। तो प्रतिदिन, तो दिनम दिनम प्रति, तो प्रतिदिन में क्या हो गया? प्रति प्रधान हो गया और अवयव भी हो गया। अवयव वो होता है जिसमें हम बेसिकली जैसे आप देखते हैं कि वर्ब की तीन फॉर्म होती है, जैसे रीड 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 ऐसे होता है ना, ये वर्ड जो है जो चेंज नहीं होता है, ठीक। तो ये वर्ड जो है रीड कभी चेंज नहीं होता। रीड क्या हो गया? अवयव हो गया। मतलब ऐसे वर्ड्स जो किसी भी विभक्ति में बदलेंगे नहीं, सेम रहेंगे, वो अवयव होते हैं। जैसे <clears throat> अध्यात्म लिखा हुआ है, अगला एग्जांपल ले लेते हैं, अध्यात्म लिखा हुआ है, तो अध्यात्म को आत्मनि अधि लिखूंगा मैं, तो आत्मा में कुल मिला के ये हो गया आत्मा के अंदर या आत्मा में, तो ठीक। तो अध्यात्म, अध्या जो हो गया ना इसमें वर्ड, ये जो हो गया वो कुल मिला के वो क्या हो गया, वो अवयव भी है और अपने आप में अधि की बात कर रहा हूँ, अधि अवयव भी हो गया और अपने आप में प्रधान भी हो गया कहीं ना कहीं, ठीक। तो इसका एक निरुक्ति या डेफिनेशन आप बोल सकते हैं, पूर्व पदार्थ प्रधानो अवयवी भाव, ये याद आपको करना होगा, इंपॉर्टेंट है, पूर्व पदार्थ प्रधानो अवयवी भाव। नेक्स्ट चलते हैं फटाफट से, ओफ चलो चलते हैं नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट होता है तत्पुरुष समास, और तत्पुरुष समास का एक यहाँ पे एक श्लोक है, ये भी याद करना होगा, उत्तर पदार्थ प्रधान तत्पुरुष है। बहुत ही सिंपल है, उत्तर पदार्थ प्रधान तत्पुरुष है। तो जिसमें उत्तर पद, उत्तर पद जो होता है ना वो प्रधान होता है। जैसे यहाँ पे उत्तर मतलब बाद वाला, राजपुत्र लिखा है, तो कहीं ना कहीं अगर हम बात कर रहे हैं पुत्र है भाई, वो पुत्र है, किसका पुत्र है? राजा का पुत्र है, तो उस पुत्र को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो पुत्र इसमें क्या हो गया, पुत्र इसमें यानी राजा का पुत्र है, तो राजपुत्र है वो, ठीक। तो पुत्र क्या हो गया, एक्चुअली हम पुत्र की बात कर रहे हैं, तो पुत्र यहाँ पे प्रधान हो गया, ठीक, तो और उत्तर पद हो गया, ठीक। तो उतना समझ में आ रहा है। नेक्स्ट चलते हैं कि तो तत्पुरुष समास होते हैं वो उसके छह भेद होते हैं। तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं, द्वितीय, तृतीय, प्रथम नहीं होता, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठ और सप्तम। तो इस तरह से इसके हो गए यहाँ पे छह भेद। तो सबसे पहले द्वितीय, द्वितीय में क्या होगा, जो पूर्व पद होगा ना, पहले वाला जो पद होगा वो द्वितीय विभक्ति में होगा। सपोज करो यहाँ पे वेद विद्वान लिखा है तो इसको हम विच्छेद करेंगे तो वेदम विद्वान इस तरह से लिखेंगे। क्या लिखेंगे? वेदम विद्वान, इस तरह से लिखेंगे ना। तो यानी वेद को जानने वाला, वेद विद्वान क्या हुआ? वेद को जानने वाला, तो वेदम विद्वान लिखेंगे इसका जब हम विग्रह करेंगे तो, तो वेदम जो होगा वो द्वितीय विभक्ति में होता है। <clears throat> ठीक है, तो इस तरह से ये हुआ द्वितीय तत्पुरुष। दूसरा एग्जाम्पल ग्रहगत, तो घर गया हुआ, तो ग्रहगत का क्या मतलब है? घर गया हुआ, तो ग्रहम गत, तो इसका विग्रह हमने किया ग्रहम गत, ठीक, तो ग्रहम जो है वो द्वितीय विभक्ति में है। अब चलते हैं सेकंड वाला जो एग्जाम्पल है यहाँ पे, ये जो <clears throat> इसको आप याद करेंगे, इंपॉर्टेंट है, आया हुआ है पहले। अब चलते हैं सेकंड पे, ये होता है तृतीय तत्पुरुष। तो तृतीय तत्पुरुष में क्या होगा, जो पूर्व पद होगा वो तीसरी विभक्ति में होगा, जनरली ऐसे ही होता है। तो तीसरी विभक्ति में जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है ज्ञानहीन, तो इसे अगर मैं यानी जिसे ज्ञान ना हो, बिल्कुल भी ज्ञानहीन हो, तो ज्ञानेन हीन लिखूंगा। अगर इसका विग्रह करते हैं, जब हम समास विग्रह करते हैं तो ज्ञानेन हीन लिखूंगा, तो ज्ञानेन क्या हो गया, वो तृतीय विभक्ति में। ऐसे अग्निदग्ध है तो अग, अग्नि से जला हुआ, तो अग्नि ना दग्ध, तो अग्नि ना जो हो गया वो तृतीय विभक्ति में हो गया। ठीक, अब चलते हैं नेक्स्ट पे। <clears throat> नेक्स्ट यहाँ पे है चतुर्थ तत्पुरुष। तो चतुर्थ तत्पुरुष की बात कर रहा हूँ तो इसमें भी पूर्व पद क्या होगा, चतुर्थी विभक्ति में होगा, क्योंकि चतुर्थ है तो चतुर्थ विभक्ति में होगा, पंचम है तो पंचम विभक्ति में होगा, षष्ठम है तो षष्ठम विभक्ति में होगा, पूर्व पद है। ठीक, तो जैसे इसका एग्जाम्पल है देश हित, तो देशाय हितम लिखूंगा, देश के लिए हित, तो देशाय हितम, तो देशाय क्या होगा, चतुर्थ विभक्ति में। ऐसे पितृ सुखम, पित्रा पित्रा सुखम यानी पिता के लिए सुख, तो पित्रा जो हो गया वो क्या होगा, चतुर्थ विभक्ति में होगा। ऐसे पंचम में होगा, पूर्व पद क्या होगा, पंचम विभक्ति में होगा। जैसे यहाँ पे लिखा है चोर भयम, यानी चोर से डर लगता है या चोर से भय, ठीक, तो चोरात भयम, तो चोरात जो है वो किस में है, पंचम विभक्ति में है। बेसिकली जब आप ये ट्रांसलेशन अभी आगे पढ़ोगे ना तब ये समझ में आ जाएगा आपको कौन सी विभक्ति, कैसी विभक्ति, क्या, ये सारी चीजें। और पहले भी आपने जब सेकंड वीडियो आपको देखी होगी, थर्ड वीडियो, तो उसमें भी आपको समझ में आया होगा ये चीजें। ठीक है, तो अब चलते हैं नेक्स्ट पे। ऐसे ही आप देखेंगे षष्ठी में, तो षष्ठी में भी क्या है, षष्ठी में छठा छठी विभक्ति होगी पूर्व पद में। जैसे सूर्योदय लिखा है, इंपॉर्टेंट है, आया हुआ है पहले कई बार आया हुआ है, तो सूर्यस्य उदय, तो इसका क्या होगा, सूर्यस्य उदय, सूर्यस्य क्या है, छठी विभक्ति है। ठीक, ऐसे ही सप्तमी में सातवीं विभक्ति होगी पूर्व पद की। रणवीर अगर लिखा है रणे वीर, तो रणे क्या है, रणे सातवीं विभक्ति में है। ठीक, तो बेसिकली ऐसे होता है, बहुत सिंपल है, कुछ भी नहीं है। <clears throat> अब आते हैं नेक्स्ट समास पे चलते हैं, कर्मधारय। तो कर्मधारय की जब मैं बात कर रहा हूँ, इसका एक यहाँ पे है विशेषणम विशेष्येण कर्मधारय।
यानी जिसमें विशेषण और विशेष्य इनका समास होता है उसको कहते हैं हम कर्मधारय। तो विशेषण होगा और विशेष्य का समास होगा, ठीक है। तो बेसिकली इन्हीं का क्या होगा, इन्हीं को हम शॉर्ट में कहेंगे। तो <clears throat> क्या होता है विशेषण, क्या होता है विशेषता बताना, और विशेष्य क्या होता है जिसकी विशेषता बताई जाए। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल लिखा हुआ है मधुर वचनम, तो वचन क्या है, मधुर है, तो वचन की हम विशेषता बता रहे हैं कि भाई वचन क्या है, मधुर है, अच्छे हैं, सुंदर है, ठीक है, सुनने में अच्छे लगे। तो हम वाकई में मधुर वाणी की बात कर रहे हैं, मधुर वचन की बात कर रहे हैं। तो मधुर क्या हो गया, विशेषण हो गया, और वचन क्या होगा, विशेष्य हो गया, ठीक। तो यहाँ पे क्या हुआ, कर्मधारय। ऐसे जो वर्डिंग्स होंगे जहाँ पे विशेषता बताई जा रही है तो वो कर्मधारय समास में आते हैं। इसको करेंगे मधुरम वचनम, <clears throat> ठीक है। तो सिंपल सी बात हो, ये, ये चीज हो जाती है यहाँ पे। अब चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल इसका ये देख सकते हैं आप, यहाँ से ले सकते हैं कि भाई सुंदर, सुंदर पुरुष है, सुंदर पुरुष है मतलब सुंदर है पुरुष है, ये सुंदर क्या होगा, विशेषण हो गया, और पुरुष की विशेषता बता रहा तो पुरुष क्या होगा, विशेष्य हो गया, ठीक है। तो सिंपली यहाँ से इसको ले सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट होता है द्विगु समास, और द्विगु समास का एक होता है संख्या पूर्वी द्विगु, इंपॉर्टेंट समास है, इसमें संख्या इसमें बताई जाती है, जिसमें संख्या आए तो वो द्विगु समास। जैसे पूर्व पद क्या होगा, संख्यावाचक होगा, ठीक है। जैसे दशानन लिखा हुआ कई बार आया हुआ है, बहुत बार आया हुआ है। तो ऐसे क्वेश्चन आ जाता है कि समास कोई वर्ड दे देते हैं कि बताइए कौन सा समास है और इसका क्या कीजिए, निरुक्ति या परिभाषा आप बताइए, जो ये वर्ड लिखा है यहाँ पे, तो ये इसकी परिभाषा हो गई, ये बतानी है आपको। और दशानन जैसे वर्ड दे दिया तो दस आनंद, आनंद से क्या मतलब होता है, मुखों का समूह, ठीक है, मुखो होता है, मुख होता है, आनंद से मतलब मुख होता है, तो दस मुखों का समूह, दशानन की बात हो रही है, तो दशानाम आनना नाम समाहार, ठीक है, तो आनना नाम समाहार, तो इस तरह से दशानंद है, तो इसमें क्या है, दस क्या हो गई, संख्या हो गई, तो कहीं ना कहीं संख्या आ रही है तो द्विगु समास हो गया। इस तरह से आप पहचान सकते हैं इस चीज को। नेक्स्ट चलते हैं, द्वंद्व समास जो होता है, द्वंद्व समास में एक सूत्र है चार्थे द्वंद्वम, यानी चय के अर्थ में, यानी और के अर्थ। चय का मतलब होता है और, जैसे राम और शाम, जैसे राम और कृष्ण, यहाँ पे क्या है, सभी पद प्रधान होंगे, सभी पद, जैसे एग्जाम्पल है राम कृष्णो, यानी राम और कृष्ण, ठीक है ना, तो इसको बोलेंगे रामश्च कृष्ण, रामश्च कृष्णश्च इति राम कृष्ण, यानी रामश्च कृष्ण, ठीक है, ऐसे इसको बोलते हैं राम और कृष्ण। तो चय वर्ड बीच में यहाँ पे लग जाता है, चय का मतलब होता है और, ठीक।
अब हम चलते हैं बहुव्रीहि समास की ओर। तो बहुव्रीहि समास इंपॉर्टेंट है, आया हुआ है। अन्य पद प्रधान, अन्य पद प्रधानो बहुव्रीहि। तो इसमें क्या होता है, ये जो दो वर्ड्स दिए हुए हैं ये प्रधान न होकर के इनके अर्थ प्रधान न होकर कोई तीसरा वर्ड होता है। जैसे यहाँ पे पीताम्बर लिखा हुआ है, तो पीताम्बर का क्या मतलब है, पीले वस्त्र जिसने धारण किए हो वो क्या है, पीताम्बर है, ठीक। तो पीताम्बर जिसने पीले वस्त्र धारण किए होंगे कौन हो सकता है, कैलकुलेट करो। इन दोनों में से कोई भी प्रधान नहीं है, बल्कि यानी विष्णु जी की बात हो रही है, तो वही पीले वस्त्र धारण करते हैं, ठीक। तो उनको हम पीताम्बर कहेंगे। तो ये विष्णु जी क्या हुए, तीसरा वर्ड हुआ कोई, ठीक है। तो जहां इस तरह के वर्ड आपको दिखाई दे वहां बहुव्रीहि समास होता है। बेसिकली ये वीडियो हो जाती है ख़त्म। इस वीडियो में मैं आपको जो बताने की कोशिश कर रहा था, उम्मीद है वो आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो, दो वीडियो और लेके आऊँगा आपके लिए। अब वीडियो होगी अनुवाद पे, अगली वीडियो होगी प्रत्यय पे, और उसके बाद होगी अनुवाद पे, और उसके बाद आपका पूरा syllabus खत्म हो जाता है। आज जो मैंने बताया एटलीस्ट वो ट्वेंटी, यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स का आपके पेपर में आना ही है। ये वीडियो आपको बीस मार्क्स दे के जाएगी, इसलिए इसे बार बार देखेंगे, सारी चीज़ों को नोट करेंगे। telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो वहाँ पे ज्वाइन करेंगे। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए thank you, जय आयुर्वेदा।